महराजा छेतर साल के पिता की मृत्यू तभी हो गई थी जब छेतर साल के वल पांच साल के थे और उसी वक्त उनके कैपिटल सिटी पन्ना को मुगल इंपरशा जहाने अपने आधीन कर लिया छेतर साल और उनकी मा अपने ननिहाल चले गए बारा वर्ष की आयू में छेतर साल ने युद्ध कोशल सीखना शुरू कर दिया था महस तेरा वर्ष की उम्र में उन्होंने चार मुगल सैनिकों को अकेले हरा दिया शाह जहान की गद्धी जब औरंगजेब के पास आई उस वक्त महस बाइस वर्ष के चतर साल ने पन्ना के निवासियों का भरोसा जीत कर बस पाँच गुड सवारों और पच्चीस तलवार बाजों की मदद से औरंगजेब पर आक्रमन कर अपने राजी को फिर से जीत लिया यहां से चतर साल के विजय की शुरुवात हुई अपने 84 वर्ष के जीवन में चतर साल ने पचास से ज्यादा युद लड़े और जीते भी इत जमना उत नर्मदा इत चंबल उत टोंस चतर साल से लरन की रही न काहों होंस मतलब चतर साल के पराक्रम की कहानिया देश भर में कुछ यूँ फैली थी कि कोई भी राजा महराजा चतर साल से लड़ना नहीं चाता था सन 1731 में महराजा चतर साल चल बसे लेकिन उनकी कहानिया आज भी लोगों को मूँ जुबानी याद है इसी कारण पेशवा बाजी राओ ने धुबेला में उनकी याद में एक समारक यानी सनोटैफ बनवाया जिसका नाम पड़ा चतर साल की चतरी इतना ही नहीं उनके समारक से थोड़ी ही दूर पर उनके घोड़े भले भाई का भी समारक बना है और उनके पराकरम का अभिवादन करते हुए आजाद भारत के पहले प्रधान मंतरी पंड़त जवाहर लाल नहरू ने सन 1955 में 16 साल की बनाए हुई एक पोर्ट्रिस को 16 साल म्यूजियम के नाम से पुना अस्थापित किया वैसे तो ये आज भी वैसे ही खड़े हैं चुपचाप अपने कहानियों को सुनाने के लिए लेकिन आज इन खिलो की कहानियों की वो इंपोर्टिंस नहीं है जो इन्हें मिलनी चाहिए कहते हैं राजी सब रायत रहे ताजी रहे सिपाही छत्र सालता राज को बारनबा को जाही